कि है गाइस वेलकम डो सक्सें से यहां सो डिन आपक्ता फो back ढारे में तो दोस्तों के वक्त लयक्तर गुडिटन को में के किणूथ का देट में कंद्री रहा है कई सारे जूसु हैं उनके मुन में कई सारे डाउट से result को लेकर exams को लेकर vacances को लेकर then सबसे बड़ा जो big challenge है जूसु है हमारा मुंबई exams date को लेकर एक बात है guys यह मुंबई exams जो center था उन पे गरहन लग चुका है हलाइक है जब schedule जारी होती है प्सपॉन हो जाती है जारी होती है पॉस्पॉन हो जाती है next अभी भी इनकी exam date जो प्सपॉन कर दी गई है तो यह सा मत समझेगा कि हमारे लिए good news है कि तैयारी करने का एक big अच्छा मौका मिला है हाँ बात सही है अच्छा मुका मिला है लेकिन कहीं न कहीं है कि एक bad news भी है इसलिए मैंने first series में ही लिखा ये good news भी है and bad news भी है तो क्या है दोनों मैंसे totally discuss करेंगे वाले जितने भी candidate Mumbai exam center है प्लीज इस वीडियो को देखेगा आपके लिए एक अच्छी opportunities वाली वीडियो और मैं एक सही guidelines में इस वीडियो में देने जाए रहा हूँ नेक्स में बात करूँ इसकी result को लेकर bad news ये भी है कि इसकी result को लेकर result कब आ सकती है क्या Mumbai exam से पहली result घोसित हो सकता है या फिर result डिट कब घोसित हो सकती है नेक्स वेकंस कई सारे candidate का यहाँ पर आ रहा है बहुत सारे candidate को अब पता चल रहा है कि vacancies आ चुकी थी अब भी मेरे पास comment आते हैं sir इसकी vacancies कब आई थी form कैसे भरना है वाइस इसका exam भी हो चुका है आप form की बात करते हो तो उसमें कहना है कि next vacancies कब आईगी तो hopefully आपका selection नहीं हो पाया अपने form फिल नहीं किया फिर marks अच्छा नहीं है आपको लग रहा है कि मेरा marks नहीं अच्छा हो गया exam नहीं आएगा तो big opportunity है इसकी exams आप दे सकते हैं next inning में तो next इसकी vacancies कब आईगी इसकी भी discuss करेंगे क्या इसमें CBT2 exams भी होगा यानि की second exams भी होगा ये भी comment करना है तो इस भी हम discuss करने वाले है चले guys start करते हैं इससे पहले में बताना चाहूंगा अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो right information के लिए प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और bell icon को प्रेस करके notification bell call कर दें ताकि इसी तरह latest government और जॉप की update आपको पलपल मिलते रहे तो guys यह official website है आप यहाँ पर देख सकते हैं recruitment and result की section पर यहाँ पर बताया जा रहा है notice 4th oblig 2021 जो recruitment ही आपकी आए देख सकते है TMM जो vacances थी यह notification की नमर है और यही notice out की गई है exam postpone को लेकर चलिए हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं तो यही official notice है आप देख सकते हैं 4th oblig 2021 के लिए यहाँ पर बता जा रहा directly 4th में आईए गाप in view of surge in COVID-19 pandemic cases and implementation of strict law down and COVID-19 आपकी जो related है जितने भी सारे यहाँ पर restriction लगाएंगे महराष्ट्रा में subject examination schedule ने 11 अप्रेल को आपका exam सोने वाला था at Mumbai पूने और नागपूर में ओष्ट्रेंड आपकी जो postpone कर दी गई है तो hopefully इस्टिक law down लग चुकी है यहाँ पर आपका मुंबई other other city में और यहाँ पर इसलिए exams को postpone किया गया है because COVID-19 cases को लेकर कई सारे comment मुझे आ रहे थे guys हम कैसे जाए exams देने के लिए lockdown लगी है हम घर से नहीं निकल सकते हैं तो बेचारे कैसे जाते exam देने के लिए मेरा कहना possible नहीं हो रहा था लेकिन अब अच्छी बात है आप सब के लिए उन candidate के लिए जो exam देने नहीं जा सकते थे तो good news उनके लिए है कि exam postpone कर दी गई है ताकि वो next जब इनकी आई schedule तो exams exams देख सकते हैं अगर अभी exams हो जाते हैं तो बच्चे exams नहीं दे जा पाते हैं कई सारे उनके लिए मेहनत तयारी की है तो next जो phrase फिर से examination schedule आपके लिए जारी कर दी जाएगी लेकिन कब जारी की इसकी कोई date नहीं है admit card की वी जो date थी पाँच अपरेल इसको भी cancel कर दी गई आपको पता होगा कि admit card उस दिन नहीं download हो रहा था अब मैं इसमें discuss करता हूँ कि क्या अपरेल में exams होना possible लगता है आपको तो जीनी guys मुझे नहीं लगता कि अपरेल में आप exams होगी आपकी अब आपकी मई में exams conduct कराई जाएगी तो phrase आपको एक महना अभी तैयारी करने का मौका मिल रहा है तो अच्छी तरीके से आप तैयारी कीजिए और किस तरह से आपको तैयारी करनी चाहिए देखे guys अगर आ उससे उपर लेवल की तैयारी करने की इंगलिस में थोड़ा सा आप जोड़ा सा जोड़ा सा जोड़ा सा जोड़ा दीजेगा और आपका जो भी आपका current affairs था current affairs में थोड़ी मोड़ी आप पकड़ ले सकते हैं ध्यान रखें एसी बात नहीं कि जो पहली आ चुकी है एक्ज उसकी new paper बनेगी new paper बनेगी तो paper आपका hard भी हो सकता है पहले से ज्यादा लेकिन मुझे नहीं लगता क्योंकि hard होना चाहिए क्योंकि आप पर normalization का कोई rules नहीं लागो होता है तो hopefully question वही होगी लेकिन थोड़ा सा pattern यहां पर change कर दिया जागा लेकिन question का level same होगा थोड़ा सा language based question हो जाएगा और कुछ नहीं बात है अराम से तयारी कीजिए यहां पर demotivation नहीं होना है मेरा मतलब है सिर्फ आपको guidelines फोनों करना है और guide करना कि आप किस level की आप ज़्यादा over competence में ना आए कि हमारे लिए तो एक मैना मिल गया है तो अच्छी तरीके से तयारी हम कर लें आप लोगों को काफी wait करना पड़ सकता है क्योंकि जब तक Mumbai की exams नहीं conduct कराए जाएगी आपकी result नहीं आने वाली है क्योंकि इसमें इसा कुछ नहीं कि अलग अलग division wise होता चलिए result आउट कर दे लेकिन इसा अभी नहीं होगा guys finally आपका result आएगी answer की आएगी जब आपका Mumbai क exam हो जागा लेकिन जैसे मुंबई का exam होता है लगबग 3-4 दिन बाद आपकी result आजाएगी मतलब answer की दे दी जाएगी answer की देने के बाद वहाँ पे एक सब्ता के अंदर आपकी result आजाएगी देना आपकी डीवी और आपकी schedule जारी कर दी जाएगे medical की next बात करते हैं इसमें क कहना है सर इसमें second cbt भी होगा क्यों कि exam cg हुआ है तो जैसा कहीं जिक्र नहीं है official notification में आज से पहले कभी हुआ है ट्रेट्समें में की आपकी second cbt कराई जाएगी simple है जो आपको कहीं बता रहा है या फिर कहीं सून रहे तो बिल्कुल ही गलत है कोई second cbt इसमें नहीं होने वाली है बेखौप रही है और अराम से अपने तयारी कीजिए आप next में बात करता हूँ इसकी next vacancy की तो खेगाईस ट्रेट्समें वेट की जो vacancy थी यह आपकी vacancy जो भी आती है लगबख वपरवरी से मार्च के बीच में vacancy निकलती है और एक vacancy आपका September में भी निकलती है लेकिन यह vacancy जो मार्च में आई है September वाली ही vacancy को दो साल से निकाल रही है March में अब पहले September में निकलती थी लेकिन अब वो नहीं निकल रही है, तो दुबारा जो vacancies आने की possibility है, तो possibility आपको फरवरी में ही vacancies आएगी next आपकी 2022 में, तो अब आपको एक साल simply wait करना होगा इसके लिए, और देन यहाँ पर Indian Navy से कई सारी और पोस्ट पिल vacancies आएगी, Air Force से भी vacancies आ चुकी है, और आने वाली है, त तो इंडिया में जितनी इस भी vacancies निकलती है, अगर मैं बात करूँ सभी qualifications wise, तो सबसे ज़्यादा vacancies ITI की निकलती है, आपको लगता है नहीं निकलती है, लेकिन सबसे ज़्यादा vacancies ITI की लिए निकलती है, चाहे वो apprenticeship की हो, चाहे वो job की हो, चाहे वो contract business पी हो, हर दिन ITI क job निकलती ही रहती है, लेकिन कहीं पे दो निकलती है, कहीं पे 200 निकलती है, कहीं 2000 निकलती है, फर्क इतना पड़ता है, लेकिन हर दिन ITI की जरूर vacancies आती है, तो तैयारी किजे, आपको जहां पे experience करने का मौका मिल रहा है, experience लिए आप बैठे मत रहिए, प्लीज नहीं तो कि सर मुझे job चाहिए, मुझे apprenticeship करना है, क्या करना होगा, कैसे बताइए, तो उसके लिए मैनत करने पड़ती है, उसका दूसरा कोई भी option नहीं होता है, कि मैं किसी को refer कर दूँ तो आपको job मिल लागी, या फिर मैं अपनी company में job देता हो, देखे, जिंदगी में लाचार न कि मैं थोड़ी सी ज्यादा guidelines आपको दे दी, फिर भी इससे related कुछ और doubt हो, आप comment कर सकते हैं, पूरी help कि सकते हैं, hopefully जिनका exam सोच चुका है, best of luck जिनका नई हुआ है, उनके लिए तयारी के लिए best of luck अच्छे से तयारी किजिए, और अलग-अलग vacancies आने वाली है, तो उसम से ज्यादा दोस्तों तक सेर करें, चैनल पर ने तो subscribe जरूर करें, चले विलते हैं एक्स वीडियो में, तद तक लेज़े हिंद